नमस्कार नमस्कार दोस्तों। दोस्तों, क्या आपको पता है, अगर आप प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना की अगली किस्त पाने के लिए कर रहे हैं इंतज़ार तो उससे पहले आपको यह काम कर लेना चाहिए, वरना बैंक अकाउंट में नहीं आएगा पैसा। इस वीडियो में आपको बताऊंगा आखिर वो कौन से काम है जिस काम को आप नहीं करेंगे तो आपके अकाउंट में पैसे नहीं आएंगे। प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि की पंद्रहवीं किस्त पंद्रह नवंबर 2023 को जारी की गई थी। अब प्रधानमंत्री किसान की अगली किस्त फरवरी और मार्च 2024 के बीच जारी की जाएगी। ऐसे में किसानों को अगली किस्त पाने के लिए पहले अपना ये काम निपटाना होगा। साथ ही ऐसी खबरें हैं कि सरकार छह हज़ार रुपये से बढ़ाकर आठ हज़ार रुपये कर सकती है प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि का पैसा। अगर बजट में ऐसा होता है तो आप इस बढ़े हुए पैसे को पाने से भी अगली किस्त में चूक सकते हैं। आइए इस वीडियो में आपको बताते हैं आखिर वो कौन से काम है जिस काम को आप नहीं करेंगे तो आपके खाते में पैसे नहीं आएंगे। निवेदन करता हूं, अगर आप चैनल पर नए हैं तो वीडियो को लाइक करेंगे, चैनल को जरूर subscribe करेंगे ताकि भविष्य में ऐसी जानकारी आपको मिलती रहे। प्रधानमंत्री किसान भारत सरकार की 100% फंडिंग वाली योजना है। प्रधानमंत्री किसान योजना के तहत सभी भूमिधारक किसान परिवारों को तीन समान किस्तों में छह हजार रुपये दिए जाते हैं। सरकार साल में तीन बार तीन किस्तों में दो हजार रुपये देती है। ये पैसा लोगों के बैंक खाते में सीधे ट्रांसफर किया जाता है। प्रधानमंत्री किसान की पंद्रहवीं किस्त पंद्रह नवंबर 2023 को जारी की गई थी। अब प्रधानमंत्री किसान की अगली किस्त फरवरी और मार्च 2024 के बीच जारी की जाएगी। ऐसे में किसानों को अगली किस्त पाने के लिए सबसे पहले कुछ काम निपटाने होंगे। साथ ही ऐसे खबरें हैं कि छह हजार रुपये नहीं बल्कि अब आठ हजार रुपये आपको मिलेंगे। किसान पहले ये काम जरूर करें। नंबर एक, प्रधानमंत्री किसान वेबसाइट के अनुसार प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि पीएम सम्मान निधि का पैसा पाने के लिए किसानों को सबसे पहले ई केवाईसी करवाना अनिवार्य है। ओटीपी आधारित ई केवाईसी प्रधानमंत्री किसान पोर्टल पर उपलब्ध है या बायोमेट्रिक आधारित ई केवाईसी के लिए निकटतम सीएससी केंद्रों से संपर्क किया जा सकता है। ई केवाईसी पूरा नहीं होने पर लाभार्थी किसानों को किस्त नहीं मिल सकती है। किसानों को नहीं मिलेगा फायदा। एग्रीकल्चर राजस्थान वेबसाइट के अनुसार जिले के उनतालीस हजार से ज्यादा किसानों की ई केवाईसी, ग्यारह हजार से ज्यादा किसानों की आधार सीडिंग और चौबीस हजार से ज्यादा किसानों की भूमि का सत्यापन होना बाकी है। इसे जल्द पूरा करना होगा क्योंकि फिर किसानों को किस्त का फायदा नहीं मिलेगा, यानी उन्हें किस्त नहीं मिलेगी। अगर इन किसानों ने इकतीस जनवरी तक ई केवाईसी नहीं करवाई तो वे अपात्र हो सकते हैं। इकतीस जनवरी तक ई केवाईसी नहीं करवाने वाले किसानों की पात्रता भी खत्म की जा सकती है। मोदी सरकार बढ़ा सकती है बजट में मिलने वाला पैसा। देश के किसान काफी समय से प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना के तहत मिलने वाले पैसे को बढ़ाने की मांग करते रहते हैं। सरकार इस बार बजट में पैसा बढ़ा सकती है। अभी इस स्कीम में लाभार्थी किसानों को एक साल में छह हजार रुपये मिलते हैं, वो भी तीन किस्तों में। सरकार बजट में इस पैसे को छह हजार रुपये से बढ़ाकर आठ हजार रुपये कर सकती है। अगर ऐसा होता है तो अगले महीने मिलने वाली किस्त भी बढ़ जाएगी। अभी सालाना आपको बता दूं मिलते हैं छह हजार रुपये उन प्रधानमंत्री किसान के लाभार्थियों को जो पीएम किसान सम्मान निधि योजना के तहत जुड़े हुए हैं। इस योजना के तहत एक किस्त में दो हज़ार रुपये और सालाना छः हज़ार रुपये मिलते हैं। ये पैसे तीन किस्तों में किसानों के खाते में ऑनलाइन ट्रांसफर किए जाते हैं। हर किस्त में दो हज़ार रुपये भेजे जाते हैं। ये किस्त हर चार महीने में दी जाती है। अभी सरकार ने हाल में पंद्रह नवंबर के दिन पंद्रहवीं किस्त किसानों के अकाउंट में ट्रांसफर किए हैं। निवेदन करता हूं, अगर जानकारी अच्छी लगी हो वीडियो को लाइक करेंगे, चैनल पर नए हैं तो ज़रूर सब्सक्राइब करेंगे ताकि भविष्य में ऐसी जानकारी आपको मिलती रहे। वीडियो को अंत तक देखने के लिए बहुत।